Hey hello guys, welcome back to my channel. My name is Sagar and इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोड की। ठीक है, तो मोड होता है क्या, पहले हम लोग ये देख लेते हैं। तो सपोज करो हमारे पास कोई फाइल है, ठीक है, सपोज सीएसवी फाइल है और जिसमें आईडी, नेम, सैलरी कॉलम्स हैं। ओके, एंड ये हमारे पास रोज हैं। अब अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कहीं कहीं पे तो नल्स आ रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे नल आ रहा है, इट्स फाइन, ओके चलेगा। हो सकता है कि सागर की सैलरी हो ही ना कुछ ना, हम लोग एज्यूम कर सकते हैं कि हाँ यहाँ पे नल हो सकता है। बट अगर आप ये सिक्स्थ वाला रिकॉर्ड देखो, सिक्स्थ वाला नंबर देखोगे, देखो यहाँ पे 8000 दिया है, बट जो दूसरी रोज थी वहाँ पे नंबर दिया हुआ है और ये क्या है, अल्फाबेट, ये वर्ड है, ये स्ट्रिंग है, बट ये इंटीजर है। अब सपोज करो मैंने बोला आपको कि यार मुझे कुणाल का सैलरी बताओ, तो ऐसे तो आप सम नहीं कर सकते ना, सम, सम के अंदर we can not pass string data type, we can pass only integer और फ्लोट और मत-, मतलब जो नंबर्स वाले ही डेटा टाइप हम पास कर सकते हैं। तो ये करप्टेड रिकॉर्ड हो गया ना, ये गलत रिकॉर्ड है, जिसने भी यहाँ पे एंट्री करी है वो गलत करी है। यहाँ पे 8000 वर्ड्स में नहीं, नंबर में होना चाहिए था। अब सपोज करो हमने जब फाइल रीड करी और मैंने ये रिकॉर्ड भी ले लिया, और जब लास्ट में जाके जब हम लोग अपना डैशबोर्ड और you know whatever we are going to do at the last, हमने फाउंड आउट किया कि अरे ये तो गलत था यार। अब क्या हुआ, पूरा प्रोसेस फिर से हमको करना पड़ेगा ना, हमको फाइल को लोड करना पड़ेगा, अपने लॉजिक लिखने पड़ेंगे, फिर उसको कहीं किसी को देना पड़ेगा या एक्सेल में ही लोड करवा के देना पड़ेगा। तो कॉस्टली ऑपरेशन हुआ, टाइम वेस्ट हुआ। अब क्या होता है कि इन सब इस चीज को बचाने के लिए, ओवरकम करने के लिए मोड्स होते हैं। कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के होते हैं, permissive, drop malformed and fail fast. By default permissive होता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, allows a mode for dealing with corrupt records during parsing. Okay, अब देखो परमिसिव क्या होता है, sets other field to null when it meets a corrupted record and puts the malformed string into a new field configured by column name of a corrupt record. When a schema is set by user, it sets null for extra record. इसका मतलब क्या हुआ, सपोज करो मैं हम, हम लोग जब अपनी फाइल को रीड कर रहे हैं तो एक्सप्लिसिटली हम लोग ने स्कीमा डिफाइन किया कि ये इंटीजर होना चाहिए, नेम स्ट्रिंग होना चाहिए एंड सैलरी इंटीजर होना चाहिए। अब परमिसिव मोड है हमारा। अब इसने क्या देखा कि ये तो स्ट्रिंग है, ओके, तो वो क्या करेगा, instead of you know giving error और समथिंग लाइक दैट, यहाँ पे नल असाइन कर देगा। ओके, ये होता है परमिसिव मोड। ड्रॉप मेलफाउंड क्या होता है, ignores the whole corrupted data और रिकॉर्ड। ओके, तो जब हम लोग सेकंड वाला ऑप्शन यूज करते हैं ड्रॉप मेलफाउंड, तो क्या करेगा, ये वाली रो को वो कंसीडर ही नहीं करेगा एंड इसको डिलीट कर देगा, ये रो हमारे पास आएगी नहीं। और जो थर्ड ऑप्शन होता है फेल फास्ट का, throws an exception when it meets corrupted record. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि लास्ट वाला जो मोड होता है फेल फास्ट, उसमें क्या होता है कि हमारा Dataframe बनेगा ही नहीं ना, Dataframe बनेगा ही नहीं और वो एक्सेप्शन फेंक देगा वहां पे, सॉरी थ्रोस फेंक देगा, एरर बता देगा कि हाँ ये जो भी है वो गलत चीज है, आप अपना रिकॉर्ड या अपना सोर्स चेक कर लो। ओके, तो चलो अब हम प्रैक्टिकल करते हैं। तो ये सेम CSV file को मैंने लोड करके रखा हुआ है ऑलरेडी, ये लोडेड है, आप यहाँ पे देख पा रहे होगे सेम डेटा हमारे पास है, ID name salary and this Shivam Sagar, you know सब पूरा पूरा सेम डेटा हमारे पास है। अगर आप यहाँ पे हम लोग का स्कीमा देखोगे अभी तो क्या है, आईडी नेम सैलरी, और देखो ये स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग, मतलब डेटा टाइप देखोगे तो स्ट्रिंग स्ट्रिंग आ रहा है, बट ये स्ट्रिंग नहीं होना चाहिए। मैंने बोला था यार आईडी इंटीजर होगा, सैलरी भी इंटीजर होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग स्कीमा डिफाइन कर देते हैं। तो हमने लिखा स्कीमा और यहाँ पे सिंपल लैंग्वेज में लिखा ID integer comma name string comma salary what integer. अब यहाँ पे इसको रन किया। अब अगर जब हम लोगों ने इसको रन किया तो देखो अभी क्या हो रहा है कि ये जो 800 कुछ वर्ड्स में लिखा हुआ था, करेक्ट, ये वर्ड्स में लिखा था 8000, तो यहाँ पे क्या हुआ कि इसने नल डिफाइन कर दिया because by default the mode is permissive, correct. अगर मैं यहाँ पे मोड लगाता, सपोज को मैंने यहाँ पे मोड लगाया, सॉरी ऑप्शन लगाएंगे ना, ऑप्शन मोड, एंड यहाँ पे हमने लिखा परमिसिव और इसको रन किया, अभी भी हमारे पास सेम आउटपुट ही आएगा।
जो भी मेलफॉर्म रिकॉर्ड था, जो गलत रिकॉर्ड था, वहाँ पे उसने नल नल डाल दिया, ठीक है। अब हम लोग अपना मोड चेंज करते हैं और बढ़ते हैं ड्रॉप मेल फॉर्म्ड की जगह। इसकी डेफिनेशन क्या थी? इसकी डेफिनेशन थी कि वो ड्रॉप कर देता है, ignores the whole corrupted record. जो भी गलत रिकॉर्ड होगा उसको लेगा ही नहीं, लोड ही नहीं करेगा ना, और इग्नोर कर देगा। अब अगर अब हम इसको रन करें तो देखो फाइव वाली आईडी, फाइव वाली आईडी हमारे पास नहीं आई क्योंकि वो गलत थी, करप्टेड थी, करेक्ट। इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब हमारा जो लास्ट होता है वो होता है फेल फास्ट। अगर इसको हम लोग रन करेंगे तो यहाँ पे एरर आएगा, यहाँ पे एरर आ गया। अब एरर क्या है ये भी आप देख लो। आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है, ठीक है, malform records are detected in record parsing. Okay, यहाँ पे ये भी दिखा दिया कि इनपुट स्ट्रिंग 8000 है, करेक्ट। यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ओके, चलो इतना तो हम लोग ने कर लिया। अब बात क्या होती है, सपोज करो मिलियंस ऑफ डेटा है हमारे पास किसी सीएसवी में, एंड you know like कभी कभी ये होता है कि उसमें uh, उसमें गलत रिकॉर्ड्स एंटर होते हैं, करप्टेड रिकॉर्ड्स आ जाते हैं। अब हम लोग को फाइंड आउट करना है कि कौन कौन से करप्टेड रिकॉर्ड हैं उस सीएसवी फाइल में और सोर्स में, whatever it is, either JSON और no Avro Parquet whatever it is, हमको फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे ना, तो देखो यहाँ पे एक लिखेंगे ऑप्शन, यहाँ पे एक वेरिएबल डिफाइन करेंगे। वेरिएबल क्या होगा, बैड रिकॉर्ड्स, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है बैड रिकॉर्ड्स पाथ, ठीक है। इसको हम लोग डिफाइन करेंगे, हम्म, यहाँ पे लिखा, एंड यहाँ पे हम लोग पाथ दे देंगे, कहाँ पे हमको सेव करवाना है। तो मैंने बोला टेम्प में सेव करवा दो भाई, ठीक है। अगर अभी इसको रन करेंगे तो देखो रन नहीं होगा, आई होप अभी रन नहीं होगा बिकॉज यहाँ पे हम लोग ने मोड यूज किया करके रखा हुआ है, हमको ये मोड हटाना पड़ेगा। अब अगर हम इसको रन करें तो हमारा रन हो गया, हमारे हमारा रन तो हो गया, ठीक है। अब देखो रन हो गया। अब इस पाथ पे अगर जब हम लोग जाएंगे बैड रिकॉर्ड्स पाथ टीएमपी वाले में ना, तो क्या होगा, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, इसमें जाएंगे, बैड रिकॉर्ड्स में जाएंगे और ये पार्ट फाइल हमारी बन गई है। इसका जो फॉर्मेट होता है वो पार्केट होता है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट पार्केट में ही बनती है। तो यहाँ पे गए, यहाँ गए, अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे F S, percent F S head और अपना पाथ। इसको जब हम लोग ने रन किया तो देखो यहाँ दिखा रहा है कि रिकॉर्ड फाइव रिकॉर्ड दिखा रहा है, ये पाथ दे दिया कि हाँ इस पाथ से डेटा लोड हुआ था, ठीक है। रिकॉर्ड क्या थे, फाइव कुणाल एट थाउजेंड। रीजन क्या था, नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन, करेक्ट। ये नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन क्यों आया, क्योंकि हमारा स्कीमा था इंटीजर, बट वहां डेटा प्रेजेंट था स्ट्रिंग में, मिसमैच हुआ, नंबर होना चाहिए था बट स्ट्रिंग फाउंड था, तो उसने एरर थ्रो कर दिया। अगर आपने जावा पाइथन ये सब पढ़ा होगा तो वहां पे आपको you know आपको ये समझ में आ रहा होगा, करेक्ट। तो इस वीडियो में इतना ही था। I hope आपको बात समझ में आ गई होगी कि कितने टाइप के मोड होते हैं और हम लोग मोड क्यों यूज करते हैं, ठीक है। तो, तो गाइस ये मैंने Playlist बना के रखी हुई है स्पार्क की। जनरली मैंने यहाँ पे PySpark का लेक्चर बनाए हुए हैं कि PySpark होता क्या है and you know read data को कैसे रीड करते हैं, राइट कैसे करते हैं, उसमें मैनिपुलेशंस कैसे, कैसे करते हैं। बहुत से मैंने यहाँ पर ट्यूटोरियल्स बना के रखे हुए हैं और सभी टॉपिक को मैंने कवर किया है और मैं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होगे हैंडल्स कैसे करते हैं नल्स को, पिवट क्या होता है, कास्टिंग कैसे करते हैं कॉलम्स की। तो सभी वीडियोस मैं बना रहा हूँ धीरे धीरे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड दोस्तों के साथ share कर देना। तब तक के लिए बाय।